हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल वास्तु सपने और भविष्य में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे sapne mein khana खाने को विभिन्न अवस्थाओं में देखने का क्या मतलब होता है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं। सपने में अपने आप को अकेले खाना खाते हुए देखना जीवन में अकेलापन, उदासी, हानि, मुसीबत, अलगाव या पारिवारिक संबंधों के खराब होने का संकेत देता है। साथ ही यह सपना आपके अंदर कुछ पाने की इच्छा को भी बताता है। सपने में अपने आप को दूसरों के साथ खाना खाते हुए देखना और आप खाना एंजॉय कर रहे हो तो यह सपना खुशी, प्रसन्नता, सुख, शांति और अच्छे जीवन का सूचक होता है। सपने में स्वादहीन खाना खाना आने वाले समय में निराशा, कठिनाई, समस्या और स्वास्थ्य खराब होने का प्रतीक होता है। sapne में स्वादिष्ट खाना खाना भविष्य में सुख शांति, रुकावटों और परेशानियों के समाप्त होने तथा परिवार व मित्रों के साथ अच्छे संबंध का सूचक होता है। sapne में अपने आप को बाहर खाना खाते हुए देखना जीवन में असुरक्षा, अस्थिरता और अनुशासन की कमी को बताता है। sapne में आप खाना अच्छे से नहीं खा रहे हो या खाना कम है तो यह सपना आने वाले समय में स्वास्थ्य खराब होने या जीवन में किसी चीज की कमी को बताता है। sapne में यदि कोई आपको खाना खाने से रोक रहा है तो यह सपना जीवन में किसी ऐसी परेशानी को बताता है जिसका हल आपको नहीं मिल पा रहा है। sapne में यदि आप पूरा खाना नहीं खा पाते हो या छोड़ देते हो तो यह सपना मान सम्मान की हानि और लोगों द्वारा आपकी आलोचना या अपमान करने का सूचक होता है। sapne में अपने आप को नमक वाला या तीखा या कड़वा खाना खाते हुए देखना आपके अंदर अनियंत्रित गुस्से को बताता है। sapne में अपने आप को तेज गर्म खाना खाते हुए देखना आने वाले समय में कार्यों में रुकावट और परेशानी का सूचक होता है। sapne में खाना गले में फंसना बताता है कि आपके जीवन में कुछ ऐसा है जिसे स्वीकार करने में आपको परेशानी हो रही है।
सपने में अपने आप को खराब या जहरीला खाना खाते हुए देखना, परेशानी, परिवार व मित्रों के साथ संबंध खराब होने या जीवन में कुछ खराब होने और आर्थिक समस्या का प्रतीक होता है। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो please like, share and subscribe जरूर कीजिए।